हेलो फ्रेंड्स, मैं अजय आप लोगों को LINCOLN CLASSES में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस video में आप लोगों को फिजिक्स से रिलेटेड सारे क्वेश्चन बताए जाएंगे। इस video में आपको total 100 questionबताए जाएंगे और दोस्तों एक क्वेश्चन जो है आपको इजी टू टफ क्वेश्चन होंगे। ऐसा नहीं कि आप लोग फर्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कहिएगा बहुत ईजी क्वेश्चन है और आगे जाके क्वेश्चन अच्छा नहीं मिलेगा। नहीं दोस्तों, इसमें जो है क्वेश्चन जो है आपको जीरो लेवल से लेकर हाई लेवल तक के क्वेश्चन को कवर किया गया है। और इस टाइप का वीडियो जो है कम से कम आपको हम 50 पार्ट में देंगे, part 1, part 2, part third करके फिजिक्स का, ठीक है। तो आइए इस वीडियो को चालू करते हैं। यदि यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके जरूर लास्ट में बताइए कि यह वीडियो आप लोगों को कैसा लगा। दोस्तों पहला क्वेश्चन है आपका, प्रकाश वर्ष मात्रक है। दोस्तों प्रकाश वर्ष मात्रक है दूरी का। दोस्तों एक प्रकाश वर्ष बराबर क्या होता है? दोस्तों एक प्रकाश वर्ष जो होता है उसका वैल्यू जो है 9.46 into ten to the power fifteen metre होता है। यदि यही वैल्यू किलोमीटर में हो दोस्तों तो 9.46 into ten to the power twelve kilometre होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक पार्सेक बराबर होता है। एक पार्सेक बराबर दोस्तों 3.26 प्रकाश वर्ष होता है तथा मीटर में यदि इसका वैल्यू ले हम तो 3.08 into ten to the power sixteen metre होता है, ठीक है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई क्या है? दोस्तों एक क्वेश्चन हमेशा पूछ दिया जाता है कि दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई क्या है, तो दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई पारसेक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक पिको सेकेंड बराबर होता है। दोस्तों एक पिको सेकेंड बराबर ten to the power minus twelve second होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक माइक्रोन बराबर होता है। दोस्तों एक माइक्रोन बराबर zero point zero zero one M M होता है, इसको हम मिमी कहते हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन हमेशा पूछ दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ठोस कोण की इकाई होती है। दोस्तों ठोस कोण की जहां बात आती है उसकी इकाई जो है स्टेरेडियन होती है, ठीक है। यहीं पे एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि घन कोण की इकाई क्या होती है, तो दोस्तों घन कोण की इकाई रेडियन होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक बार बराबर होता है। दोस्तों एक बार बराबर ten to the power five pascal होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1 न्यूटन बराबर होता है। दोस्तों 1 न्यूटन बराबर ten to the power five dyne होता है। दोस्तों 1 न्यूटन का जो वैल्यू है डाइन में ten to the power five dyne होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1 जूल बराबर होता है। दोस्तों 1 जूल बराबर ten to the power seven erg होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कार्य तथा ऊर्जा का मात्रक क्या होता है? दोस्तों कार्य तथा ऊर्जा का मात्रक दोनों का जूल होता है या उसको न्यूटन मीटर भी हम कह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वेग तथा त्वरण का एसआई मात्रक क्या होता है? दोस्तों वेग तथा त्वरण दोनों जो है मैं आपको बता दूं वेक्टर क्वांटिटी है और वेग तथा त्वरण का जो एसआई मात्रक होता है वह मीटर पर सेकेंड और तथा त्वरण का जो होता है मीटर सेकेंड स्क्वायर होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
एंगस्ट्रम इकाई है दोस्तों, एंगस्ट्रम जो है वह लंबाई की इकाई है, एंगस्ट्रम जो है इकाई है लंबाई का। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कोणीय वेग की इकाई क्या है? दोस्तों कोणीय वेग की इकाई रेडियन पर सेकेंड है। दोस्तों आपका नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, वन एंगस्ट्रम बराबर होता है, वन एंगस्ट्रम कितना मीटर के बराबर होता है, ये वैल्यू हमेशा पूछा जाता है। तो दोस्तों one angstrom ten to the power minus ten metre के बराबर होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊपर फेंकी जाने वाली वस्तु का त्वरण होता है। तो दोस्तों ऊपर फेंकी जाने वाली कोई भी वस्तु जो हो उसका जो एक्सेलरेशन होगा, त्वरण होगा, वह हमेशा निगेटिव यानी कि ऋणात्मक होता है, माइनस चिन्ह होता है उसका, ठीक है, ऋणात्मक में जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वन के जी राशि का वजन होता है। दोस्तों यदि वन के जी राशि का वजन हम न्यूटन में देखें तो 9.8 न्यूटन होता है वन के जी राशि का वजन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक वस्तु का अधिकतम भार होता है वायु में। एक वस्तु जो है उसका अधिकतम भार जो होगा वह वायु में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी पिंड के द्रव्यमान और वेग के गुणनफल को क्या कहते हैं? तो दोस्तों किसी पिंड के द्रव्यमान और वेग के गुणनफल को संवेग कहा जाता है और संवेग को इंग्लिश में मोमेंटम कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, गति का नियम दिया था। दोस्तों गति का नियम जो है Newton first law, Newton second law तथा न्यूटन थर्ड लॉ। तो न्यूटन का जो गति का नियम है वह न्यूटन ही दिया था, गति का जो नियम है। अगला क्वेश्चन है, प्रक्षेप्य पथ होता है। दोस्तों प्रक्षेप्य जो पथ होता है वह परवलयाकार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रॉकेट का प्लान आधारित होता है। दोस्तों रॉकेट का जो प्लान है वह आधारित होता है न्यूटन के तृतीय गति नियम पर। दोस्तों न्यूटन का जो तृतीय गति नियम है, प्रत्येक क्रिया के बराबर विपरीत प्रतिक्रिया होती है। यदि आप एक गेंद को एक दीवार पर मारते हैं तो वो गेंद जो है रिटर्न जो आपकी तरफ आता है वह न्यूटन के थर्ड लॉ से ही आता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, गुरुत्वीय त्वरण एच का मान बराबर कितना होता है? दोस्तों एक्चुअली यहाँ पे एच नहीं होना, गुरुत्वीय त्वरण है तो यहाँ पे जी होगा और उसका वैल्यू जो है 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है, स्मॉल जी का वैल्यू, ठीक है। जी का मान दोस्तों अधिकतम तथा न्यूनतम कहाँ पे होता है? दोस्तों जी का मान अधिकतम देखा जाए तो ध्रुव पर होता है, जबकि जी का मान जो है मिनिमम देखा जाए तो भूमध्य रेखा पर होता है, ठीक है। तो मैक्सिमम जी का मान जो है ध्रुव पर होता है, जबकि मिनिमम जो है भूमध्य रेखा पर होता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, जी का मान शून्य कहाँ पे होता है? तो दोस्तों जी का मान पृथ्वी जो होता है उसके केंद्र पर जी का मान शून्य होता है। अगला क्वेश्चन है आपका, भूस्थिर उपग्रह स्थित होते हैं। दोस्तों भूस्थिर उपग्रह जो है वह छत्तीस हजार किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थित होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भूस्थिर उपग्रह का परिक्रमण काल होता है। दोस्तों भूस्थिर उपग्रह जो होता है उसका परिक्रमण काल 24 घंटे का होता है। दोस्तों यह जो वीडियो है आप लोगों के लिए रिवीजन का काम करेगा। यदि आप पढ़े हैं तो आपको लगेगा कि हाँ आप कितना पढ़ चुके हैं और कितना नॉलेज आपको पता है। ये वीडियो को सुनिए और आप खुद से आंसर देने का प्रयास कीजिए, उसके बाद सुनिए कि हम मैं क्या आंसर दे रहा हूँ, ठीक है। चलिए पृथ्वी की अपेक्षा चंद्रमा का द्रव्यमान लगभग कितना होता है? तो दोस्तों पृथ्वी की अपेक्षा चंद्रमा का जो द्रव्यमान है वह वन अपॉन एटी वन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रमा के लिए प्लान वेग का मान होता है। दोस्तों चंद्रमा के लिए प्लान वेग जो है वह 2.37 किलोमीटर पर सेकेंड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुरुत्वाकर्षण के सार्वत्रिक नियम का प्रतिपादन किसने किया था? तो दोस्तों गुरुत्वाकर्षण जो है, ग्रेविटेशन जो होता है, उसका जो नियम है, उसका प्रतिपादन जो है न्यूटन साहब किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी तल से ऊपर या नीचे आने पर गुरुत्वीय त्वरण का मान क्या होता है? दोस्तों पृथ्वी जो तल है इससे ऊपर या नीचे जाने पर स्मॉल जो जी होता है उसका वैल्यू हमेशा घटता ही है, हमेशा याद रखिए इस चीज को। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी तथा सौरमंडल के लिए प्लान वेग का मान क्या होता है? दोस्तों पृथ्वी के लिए जो है 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड तथा सौरमंडल के लिए 42 किलोमीटर पर सेकेंड होता है। दोस्तों ये प्लान वेग क्या होता है समझ लेते हैं। यदि आप किसी भी वस्तु को 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड के रफ्तार से यदि आप फेंकते हैं पृथ्वी से, तो वह वस्तु फिर से रिटर्न पृथ्वी पर नहीं आती है, क्योंकि वह जो है अपने मंडल को पार करके दूसरे कक्ष में चली जाती है, दूसरे ऑर्बिट पर चली जाती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। चंद्रमा पर किसी पिंड का भार पृथ्वी पर उसके भार का कितना होगा? तो दोस्तों चंद्रमा पर किसी पिंड का जो भार होता है वह पृथ्वी के भार का वन अपॉइंट सिक्स होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, खींचे हुए रबर, खींचे हुए धनुष तथा खींची हुई कमानी में भंडारित जो ऊर्जा होती है वह कौन सी होती है? तो दोस्तों इस देख रहे हैं खींची हुई रबर हो या खींचा हुआ धनुष या खींची हुई कमानी, जितना भी खींचा हुआ देख रहे हैं इस सब में स्थितिज ऊर्जा होता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। दोस्तों यांत्रिक ऊर्जा जो होता है उसको विद्युत ऊर्जा में, मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में जो है कौन परिवर्तित करता है? तो दोस्तों डायनेमो करता है। डायनेमो जो है यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। उसी प्रकार से विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में कौन परिवर्तित करता है? दोस्तों विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में जो है विद्युत मोटर करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, फ्यूज तार जो होता है वह उसका क्या मतलब, उसका जो फ्यूज का जो तार होता है उसका प्रतिरोध क्या होता है? दोस्तों फ्यूज का जो तार होता है उसका प्रतिरोध उच्च होता है जबकि गलनांक निम्न होता है। इससे होता क्या है, यदि आपका हाई वोल्टेज आता है तो उस कंडीशन में आपका जो है फ्यूज जो है जल जाता है, जिससे आपके और जो सामान लगे होते हैं वो नहीं जल पाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हीटर का तार बना होता है। दोस्तों हीटर का जो तार है वह नाइक्रोम का बना होता है। विद्युत बल्ब का फिलामेंट बना है ये टंगस्टन का, ये आप सबको पता है, ऐसा नहीं है कि आप लोग नहीं जानते होइएगा। विद्युत बल्ब का फिलामेंट जो है वह टंगस्टन का बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रोलिक ब्रेक आधारित होता है। दोस्तों हाइड्रोलिक जो ब्रेक है वह पास्कल के नियम पर आधारित होता है। तो एक क्वेश्चन हमेशा पूछ लिया जाता है कि हाइड्रोलिक ब्रेक किस पे आधारित होता है, तो दोस्तों पास्कल के नियम पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतरिक्ष यात्री को आकाश दिखाई देता है। तो अंतरिक्ष यात्री को आकाश जो है काला दिखाई देता है। अगला क्वेश्चन है, ट्रांसफार्मर का कोर बना होता है। तो दोस्तों ट्रांसफार्मर का कोर नर्म लोहे का बना होता है।
दोस्तों, यदि आप लोग दो या तीन साल से या दो साल से तैयारी कर रहे होंगे तो ये सारे क्वेश्चन आप लोग जान रहे होंगे, तो एक रिवीजन क्लास के तौर पर इसको आप लीजिए। यदि आप नए स्टूडेंट हैं तो आपके आपके लिए यह वीडियो बहुत बेनिफिशियल है, जानना बहुत ज़रूरी है ये सब क्वेश्चन, ठीक है। अपवर्तनांक सबसे अधिक किस रंग में होता है? दोस्तों, अपवर्तनांक की जहां तक बात आती है तो सबसे अधिक जो है अपवर्तनांक देखा जाए तो बैंगनी का होता है, जबकि सबसे कम अपवर्तनांक जो है रेड का होता है। चलिए, अपवर्तनांक सबसे कम किस रंग में होता है? तो दोस्तों लाल का भी तुरंत बताएं। समुद्र की गहराई मापी जाती है। दोस्तों, समुद्र की गहराई को मापने के लिए हम लोग फैदोमीटर का प्रयोग करते हैं, ठीक है। यदि समुद्र में कोई वस्तु गिर जाए उसका पता लगाने के लिए दोस्तों सोनार का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। समुद्र की दूरी मापी जाती है। दोस्तों, यदि समुद्र की दूरी आपको मापनी हो तो उसके लिए हम लोग नॉटिकल मील का प्रयोग करते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैंडिला मात्रक है। दोस्तों, कैंडिला जो मात्रक है वह ज्योति तीव्रता का, कैंडिला मात्रक है ज्योति तीव्रता का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश का रंग निश्चित किया जाता है। तो दोस्तों, प्रकाश का जो रंग है वह तरंग दैर्ध्य, जिसको इंग्लिश में वेवलेंथ बोलते हैं, उससे निश्चित किया जाता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है। तो दोस्तों, तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक लाल रंग का होता है, जबकि तरंग दैर्ध्य सबसे कम जो है बैंगनी रंग का होता है, ये पता है आप लोगों को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निर्वात में रेडियो तरंग या प्रकाश तरंग की जो गति होती है वह कितनी होती है? तो दोस्तों, निर्वात में रेडियो तरंग हो या प्रकाश तरंग हो उसकी गति three into ten to the power eight metre per second होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश की चाल को सबसे पहले ज्ञात की थी। तो दोस्तों, प्रकाश की चाल को सबसे पहले रोमर ने ज्ञात किया था, रोमर, ठीक है। प्रतिरोध का मात्रक जो होता है वह ओम होता है। दोस्तों, प्रतिरोध को इंग्लिश में रेजिस्टेंस बोलते हैं और इसका जो मेजरमेंट है वह ओम द्वारा किया जाता है मात्रक, ठीक है। लेंस की क्षमता का मात्रक क्या होता है? दोस्तों, लेंस की क्षमता का मात्रक डायोप्टर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंख के रेटिना पर बना प्रतिबिंब कैसा होता है? दोस्तों, आंख का जो रेटिना होता है उस पर जो बना प्रतिबिंब होता है वह वास्तविक और उल्टा होता है। चलिए, प्राथमिक रंग कहा जाता है। दोस्तों, ये क्वेश्चन हमेशा पूछ दिया जाता है कि प्राथमिक रंग जो है, है बहुत इजी क्वेश्चन बट पूछ दिए जाते हैं एग्जाम में, ठीक है। तो प्राथमिक रंग तीन होते हैं, लाल, हरा और नीला, ठीक है। तीनों कलर जो है प्राथमिक रंग कहे जाते हैं। या टेलीविजन जो आप लोग देखते हैं तो उसमें भी प्राथमिक रंग ही पाए जाते हैं, ठीक है। चलिए, सामान्य आंख के लिए सुस्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी, तो ये तो 25 सेंटीमीटर सब जानते हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। चलिए, निकट दृष्टि दोष जिसको हम मायोपिया बोलते हैं को दूर करने में प्रयुक्त जो होता है अवतल लेंस। दोस्तों, निकट दृष्टि दोष के लिए अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, निकट दृष्टि दोष का मतलब होता है जो दिखता है वही दोष है। यदि आपको निकट की वस्तु दिख रहा है तो निकट दृष्टि दोष है, यदि दूर का वस्तु यदि दिख रहा है तो आपके पास दूर दृष्टि दोष है, जिसको हम इंग्लिश में हाइपरमेट्रोपिया कहते हैं, और इसके लिए उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। प्रकाश क्या है? तो दोस्तों, प्रकाश जो है एक प्रकार की ऊर्जा है, एनर्जी है, ठीक है।
चलिए, प्रकाश किस रूप में संचारित होती है? तो दोस्तों प्रकाश जो है विद्युत चुंबकीय तरंग के रूप में संचारित होती है। तो ये क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है कि प्रकाश किस रूप में संचारित होती है। तो दोस्तों विद्युत चुंबकीय तरंग के रूप में होती है। चलिए, प्रकाश का तरंग दैर्ध्य परिसर कितना होता है? तो दोस्तों प्रकाश का तरंग दैर्ध्य परिसर जो है उनचालीस सौ एंगस्ट्रम से लेकर अठहत्तर सौ एंगस्ट्रम के बीच होता है। दोस्तों मैंने शुरू में ही कहा था क्वेश्चन का जो लेवल होगा जीरो टू हीरो होगा, ठीक है। आप एक स्टार्टिंग जो है जो नॉर्मल क्वेश्चन सब जानता है वो भी जानना है, और एक हाई लेवल का क्वेश्चन वहां तक हम आपको लेकर चलेंगे। तो आइए देखते हैं, किसी माध्यम में प्रकाश की चाल किस पर निर्भर करती है? तो दोस्तों माध्यम के अपवर्तनांक पर निर्भर करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस माध्यम में प्रकाश का अपवर्तनांक जितना अधिक होता है उसमें प्रकाश की चाल उतनी ही क्या होगी, कम होगी। एक चीज यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि जिस माध्यम में प्रकाश का अपवर्तनांक जितना अधिक होता है उसमें प्रकाश की चाल क्या होगी, उतना ही कम। यानी कि अपवर्तनांक जितना जिसका अधिक होगा उसका चाल उतना ही क्या होगा, कम होगा, जस्ट अपोजिट होता है। चलिए, प्रकाश का सबसे बड़ा प्राकृतिक जो स्रोत है वह सूर्य है, क्योंकि सूर्य से ही हमें प्रकाश मिलता है, एनर्जी मिलती है, हर चीज मिलता है। चलिए, किस रंग के प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे कम होता है? दोस्तों प्रकाश का प्रकीर्णन की जहां तक बात आती है तो सबसे कम जो है वह लाल का होता है, जबकि सबसे प्रकाश का प्रकीर्णन जो है बैगनी का अधिक होता है। चलिए, प्रकाश का किसी चिकने एवं चमकदार पृष्ठ से टकराकर वापस लौटने की जो घटना होती है उसको प्रकाश का हम अपवर्तन, सॉरी प्रकाश का परावर्तन कहते हैं, ठीक है। प्रकाश का किसी चिकने या चमकदार पृष्ठ से टकराकर वापस लौटने की घटना को क्या कहते हैं? प्रकाश का परावर्तन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, प्रकाश का किसी अवरोध से टकराकर तथा उसके किनारों पर थोड़ा मुड़कर उसकी छाया में प्रवेश करने की घटना क्या कहलाती है? तो दोस्तों प्रकाश का विवर्तन कहलाता है, प्रकाश का विवर्तन कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, समतल दर्पण द्वारा किसी वस्तु का प्रतिबिंब दर्पण के किस ओर बनता है? तो दोस्तों समतल दर्पण द्वारा जो है किसी भी वस्तु का जो प्रतिबिंब है वह जस्ट दर्पण के पीछे बनता है। चलिए, दो समानांतर दर्पण के बीच रखे वस्तु का प्रतिबिंब कितना हो? दोस्तों देखते होइएगा जब भी आप सैलून में जाते हैं तो जब दो समानांतर दर्पण रखा होता है तो देखते होइएगा कि आपका जो चेहरा इन्फिनिटिव दिखता है, मतलब अनंत आपका फिगर बनता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। मानव शरीर का सामान्य ताप कितना होता है? दोस्तों मानव शरीर का जो सामान्य टेम्परेचर होता है डिग्री सेल्सियस में सैंतीस डिग्री सेल्सियस, फ़ारेनहाइट में 98.6 फ़ारेनहाइट, जबकि केल्विन में 310 केल्विन होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी पदार्थ के एकांक द्रव्यमान का ताप 1 डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को क्या कहते हैं? तो दोस्तों इसको विशिष्ट ऊष्मा कहते हैं।
अगला क्वेश्चन है, वायुमंडलीय दाब का एसआई मात्रक क्या होता है? तो वायुमंडलीय दाब का एसआई मात्रक बार होता है। जबकि अगला क्वेश्चन है आपका, वायुमंडलीय दाब को मापा जाता है किस चीज से? तो वायुमंडलीय दाब को दोस्तों बैरोमीटर से मेजर किया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, आपेक्षिक घनत्व को मापा जाता है। दोस्तों आपेक्षिक घनत्व को मापने के लिए हाइड्रोमीटर का प्रयोग करते हैं। जबकि दाब बढ़ने पर बर्फ का जो गलनांक होता है दोस्तों क्या होता है? घटता है। यदि दाब बढ़ जाए बर्फ का गलनांक क्या हो जाएगा? घट जाता है। जबकि क्वथनांक क्या होता है? बढ़ जाता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जल का घनत्व अधिकतम तथा आयतन न्यूनतम होता है कितना डिग्री सेल्सियस पे? तो दोस्तों जल का घनत्व अधिकतम जो है फोर डिग्री सेल्सियस पे होता है, जबकि आयतन जो न्यूनतम होता है वो भी फोर डिग्री सेल्सियस पे ही होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन होगा, वर्षा की छोटी छोटी बूंदें गोल होती है किसके कारण? तो दोस्तों पृष्ठ तनाव के कारण, जिसको हम इंग्लिश में सरफेस टेंशन कहते हैं। सरफेस टेंशन के कारण ही दोस्तों वर्षा की छोटी छोटी बूंदें गोल होती है। तो दोस्तों आपने देखा कि इस तरह से इस वीडियो में आपको मैंने फिजिक्स का पार्ट वन बताया और इसमें total 100 question बताए हैं आपको, और ये सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और यदि आप आईटीआई के एग्जाम देने वाले हैं तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। तो इस वीडियो को देखिए, यदि यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर ले यदि आपने अभी तक नहीं किया है तो, और इस वीडियो को जरूर शेयर कर दे। और इसका जो पार्ट सेकंड आएगा तो वो क्वेश्चन इससे अच्छा होगा और बहुत बेनिफिशियल होगा आप लोगों के लिए। और इस टाइप से हम केमिस्ट्री में भी क्वेश्चन लेकर आएंगे आप लोगों के लिए, बायोलॉजी में भी, हिस्ट्री में भी, इकोनॉमिक्स में भी, हर चैप्टर से क्वेश्चन आप लोगों के लिए पर डे लेकर मैं आऊँगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही, और आप लोग अपने घर में रहें, लॉकडाउन का पालन करें और अपने घर में रहें, माता पिता का सेवा करते रहें और पढ़ाई करते रहें। ऐसा नहीं कि आपको छुट्टी है, घर पे हैं तो टाइम पास करें, ऐसा ना करें, ज़रूर अपना पढ़ाई करते रहें। Thank you, धन्यवाद।